So hey friends, welcome back to my YouTube channel. So आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आप लोग Samarth portal में कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या फिर लॉग इन कर सकते हैं। या तो आप सर्च कर लीजिए Samarth portal lucknow university, या फिर डायरेक्ट लिंक आप डाल सकते हैं L K O U N I V dot Samarth dot E D U dot in. So इतना डाल के आपको सर्च करना है। सर्च करते ही आपके सामने एक पेज ओपन होगा स्टूडेंट पोर्टल का, जहाँ पे आपको साइन इन का ऑप्शन दिया है। लेकिन अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है Samarth portal में तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, ग्रीन कलर का बॉक्स। इस तरह से पेज नेक्स्ट ओपन होगा, जहाँ पे आपको अपना प्रोग्राम, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं, वो सिलेक्ट करना होगा। सो ये lucknow university के सारे एफिलिएटेड कॉलेजेस से रिलेटेड है। आप इस तरह से सिलेक्ट प्रोग्राम पे क्लिक करके अपना कोर्स सिलेक्ट कर सकते हैं। कोर्स सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे नेक्स्ट अपना नेम मेंशन करना है, जैसे आपका नेम आधार कार्ड में लिखा हुआ है या फिर स्कूल की आईडी कार्ड में लिखा हुआ है। Then यहाँ पे मोड ऑफ रजिस्ट्रेशन दो हैं, या तो आप एनरोलमेंट नंबर डाल सकते हैं या फिर एग्जामिनेशन रोल नंबर। तो lucknow university का जो एडमिट कार्ड होगा वहाँ पे आप एनरोलमेंट नंबर भी देख सकते हैं और अपना रोल नंबर भी देख सकते हैं यूनिवर्सिटी का। सो उसे आपको यहाँ पे लिखना है। इतना करने के बाद जो रिक्वायर्ड कैप्चा है उसे फिलअप करना है। मे बी आपका इस तरह से invalid details record not found भी बता सकता है। सो इस तरह से मेरा भी पहले बता रहा था, लेकिन फिर मैंने दो तीन घंटे बाद ट्राई किया दोबारा तो वो हो गया। तो इतना इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये आपका थर्ड पेज खुलेगा, जहाँ पे लिखा होगा enter the following details to continue your registration. यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और अपनी ईमेल आईडी। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको लिख के आएगा mail send successfully to your registered email ID. जो भी ईमेल आईडी आपने अभी मेंशन की थी उस मेल आईडी पे आपका ओटीपी आया होगा छः नंबर का, उसे आपको यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट करना है। उसी मैसेज पे, उसी जीमेल वाले मैसेज पे आप देखेंगे तो ऊपर यूज़र नेम भी लिखा हुआ है, उसी समय आप उसे वहाँ से कॉपी कर लीजिए। Then आता है नेक्स्ट पेज, जहाँ पे आपको एक पासवर्ड बनाना है। सो आप अपना पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं और नीचे कंफर्म पासवर्ड पे वही सेम पासवर्ड नीचे भी लिखना है। इतना करने के बाद सबमिट कर देना है। इस तरह से आ जाएगा you can log in now. So ये हमारा रजिस्ट्रेशन हो गया है। अब आप यहाँ से डायरेक्ट लॉग इन कर सकते हैं। सो वही यूज़र नेम जो मैंने आपको कॉपी करने को बोला था उसे यहाँ पे फिलअप करना है एंड जो अभी आपने अभी पासवर्ड क्रिएट किया है वो पासवर्ड यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट कर देना है। तो आपने सक्सेसफुली लॉग इन कर लिया। यहाँ पे आपका कोर्स, आपने कब एडमिशन लिया यूनिवर्सिटी में, आपका enrolment number, user number, lucknow university का रोल नंबर, ये सब यहाँ पे लिख के आ जाएगा।
सो आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। एंड येस, मान लीजिए आप बार बार ट्राई कर रहे हैं तब भी नहीं हो रहा है, कुछ टाइम बाद ट्राई कर रहे हैं तब भी नहीं हो रहा है, तो आप lucknow university के हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर दीजिए। ये नंबर है, आप यहाँ पे कॉल करके कांटेक्ट भी कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं। हो सकता है ये प्रॉब्लम सर्वर की वजह से हो, और अगर आपको भी ये शो हो रहा है इनवैलिड डाटा वाला तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.